Hello friends, this is Surya Dev. आज हम addresses का कॉन्सेप्ट समझेंगे। पता है, जब इस कॉन्सेप्ट से रिलेटेड कैसा भी क्वेश्चन कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स या इंटरव्यूज में पूछा जाता है तो बहुत कम स्टूडेंट्स होते हैं जो इसका सही आंसर दे पाते हैं। फॉर एग्जाम्पल, हमने एक प्रोग्राम बनाया। इस प्रोग्राम में हमने एक इंटीजर टाइप एरे ली A5 और उसमें वैल्यूज रखी 1, 2, 3, 4 एंड 5। फिर हमने किया cout A endl, फिर नीचे लिखा cout m% A plus 1। इस प्रोग्राम पर क्वेश्चन ये बनता है, अगर cout A करने से हमारा आंसर आता है 0x8F84FFEC, तो cout m% A plus 1 करने से हमारा आंसर क्या आएगा? Options are A, B, C and D। वैसे ऐसे क्वेश्चंस जनरली कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स और टफ इंटरव्यूज में ही पूछे जाते हैं। इसका आंसर है D, that is 0x8F84FFF6। इस कॉन्सेप्ट को समझने से पहले हम एक क्वेश्चन को समझते हैं जो मैंने पिछले लेक्चर में आपके लिए छोड़ा था। इसमें हमने लिखा था integer a, b and c। फिर हमने a की वैल्यू 10 रखी थी, b की 20 एंड c की 30। फिर नीचे printf %d, %d, %d। और जब हमने इसे रन किया था तो आंसर आया था 30, 20, 10। The reason behind this is, हम अपने प्रोग्राम में जो भी वैल्यूज देते हैं वो जाकर एक स्टैक में स्टोर हो जाती हैं। जैसे कि हमने सबसे पहले a equals to 10 रखा था, तो ये 10 जाकर स्टैक में स्टोर हो गया कि a equals to 10 है। फिर हमने b equals to 20 रखा, अब 20 10 के ऊपर स्टोर हो गया है। फिर लास्ट में हमने c equals to 30 रखा था, तो सबसे ऊपर 30 स्टोर हो गया है। और जब हमने printf %d, %d, %d किया तो हमारे कंपाइलर ने वैल्यूज को ऊपर से उठाना शुरू कर दिया, that is 30, 20, 10, because हमने printf करते वक्त स्पेसिफाई नहीं किया कि हमें किस वैल्यू को प्रिंट कराना है। तो इस वजह से हमारे कंपाइलर ने वो वैल्यूज पहले ली जो उसे आसानी से मिल पा रही थी, that is 30, फिर 20 और फिर 10।
आपके लिए एक नोट पॉइंट, स्टैक हमेशा लीफो को फॉलो करता है, that is LIFO, means last in first out. मतलब जो भी वैल्यूज हम अपने program में लास्ट में देते हैं वो ही सबसे पहले प्रिंट होती हैं। मींस सबसे पहले 30 प्रिंट होगा, फिर 20 एंड then 10। अब हम अपने addresses वाले कॉन्सेप्ट को समझते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन, Address क्या होता है? Address मतलब एक ऐसी जगह जहां कोई रहता है। जैसे कि आप जहां रहते हैं वहां का भी कोई Address होगा। बिल्कुल वैसे ही जो भी वैल्यूज हम अपने program में देते हैं वो भी किसी न किसी Address पर स्टोर होती हैं। तो जहां पर भी वैल्यूज स्टोर होती हैं वो ही उसका Address होता है। अब हम अपने पहले program को समझते हैं। इस program में हमने एक इंटीजर टाइप एरे ली A5 और उसमें 5 वैल्यूज पुट की, that is 1, 2, 3, 4 and 5। फिर हमने किया cout a। जब हम इस program को रन करेंगे तो हमें एक Address मिलेगा। ये Address वो Address होगा जहां पर 1 स्टोर है। जब हम इसे रन करते हैं तो आंसर आता है 0x8F84FFEC। अब आपके लिए एक नोट पॉइंट, addresses हमेशा हेक्साडेसिमल फॉर्म में होते हैं। इस Address में कुछ अल्फाबेट्स आपको दिख रहे होंगे, अब हम उन्हें समझते हैं। F means होता है 15, E means 14 and C means 12। Hexadecimal system में सिर्फ 6 अल्फाबेट्स यूज होते हैं, that is A, B, C, D, E and F। 0 से 9 तक हम सिंपल डिजिट्स यूज करते हैं और 9 से ऊपर वाली वैल्यूज के लिए अल्फाबेट्स। That is 10 को हम A से डिनोट करते हैं, 11 को B से, 12 को C से, 13 को D से, 14 को E से एंड 15 को F से। अब एक note point, hexadecimal numbers are always lies between 0 to 15। Means hexadecimal system में 15 से ऊपर कोई भी वैल्यू नहीं होती, ये सारी वैल्यूज 0 से 15 के बीच में ही लाई करती हैं। अब हम सेकंड program को समझते हैं। इसमें भी हमने एक एरे ली है इंटीजर टाइप की और उसमें वैल्यूज रखी हैं 1, 2, 3, 4 एंड 5। फिर हमने किया cout a and L, नीचे लिखा cout m% a। जब हम cout a या cout m% a करते हैं तो हमारा आंसर हमेशा फर्स्ट नंबर का Address को बताता है। मींस हमें यहाँ पर वो Address मिलेगा जहां पर 1 स्टोर है। जब हम इसे रन करते हैं तो हमारा आंसर आता है जो पहले आया था, that is same answer.
अब हम अपना थर्ड प्रोग्राम समझते हैं। इसमें हमने cout a किया, फिर cout a plus 1 किया है। इसे रन करने के बाद हमें दो addresses मिलेंगे। पहला Address वो होगा जहां पर 1 स्टोर है और दूसरा Address वो होगा जहां पर 2 स्टोर है, because हमने cout a plus 1 किया है। अब इस प्रोग्राम को रन करते हैं। हमें पहला आंसर मिला 0x8F84FFEC और सेकंड आंसर मिला 0x8F84FFEE। यहां पर क्वेश्चन ये भी बन सकता था, अगर cout a करने से हमारा Address ये आता है तो cout a plus 1 करने से क्या आंसर आएगा। जब आप इन दोनों वैल्यूज को गौर से देखेंगे तो आपको पता लगेगा कि दोनों addresses ऑलमोस्ट सेम है, सिर्फ लास्ट वैल्यूज में डिफरेंट है। That is एक में C है और दूसरे में E। अब हम इसे भी समझते हैं। हमने अपनी एरे इंटीजर टाइप ली है और हम जानते हैं कि इंटीजर हमेशा 2 बाइट्स का होता है, तो इस वजह से हमने अपने पहले Address में 2 बाइट्स ऐड की ताकि हमारा सेकंड Address आ पाए। हम जानते हैं C मतलब होता था 12 और 12 प्लस 2 होता है 14, 14 मीन्स E। इस वजह से हमारा सेकंड Address में E आया है इन प्लेस ऑफ C। और जब हम इसके आगे वाला Address निकालेंगे तो इस वैल्यू में सिर्फ 2 बाइट्स ऐड करेंगे। अब हम थर्ड प्रोग्राम समझते हैं। इसमें हमने लिखा cout a, फिर लिखा cout a plus 1, then cout a plus 2। Cout a करने से वो Address प्लेस आनी चाहिए जहां पर 1 स्टोर है, और cout a plus 1 करने से वो Address प्लेस जहां 2 स्टोर है। सिमिलरली cout a plus 2 करने से वो प्लेस आएगी जहां पर 3 स्टोर है। जब इसे रन करते हैं तो आंसर आते हैं ये। इसमें हमने क्या किया, पहले Address में 2 बाइट्स ऐड की थी तो वो Address आया जहां पर 2 स्टोर है, और दूसरे Address में जब 2 बाइट्स ऐड की तो वो Address आया जहां पर 3 स्टोर है। अब हम इसे भी समझते हैं। हमारा पहला आंसर आया था 0x8F84FFEC। जब हमने इसमें 2 बाइट्स ऐड की, मतलब C में 2 ऐड किया, that is 12 plus 2 equals to 14, और 14 मतलब होता है E। तो हमारा आंसर आया 0 cross 8F 84FF E E। इसके बाद वाला कॉन्सेप्ट थोड़ा अच्छा है तो प्लीज इसे ध्यान से समझने का। अब हमारा आंसर आ चुका है 0 cross 8F 84FF E E। जब हम इसमें 2 बाइट्स ऐड करेंगे, मतलब E में 2 ऐड करेंगे, मीन्स 14 प्लस 2 इक्वल्स टू 16। मैंने आपको एक नोट पॉइंट बताया था कि हेक्साडेसिमल सिस्टम में 15 से ऊपर वैल्यू नहीं होती, पर हमारा आंसर आया है 16। अब हमें इस 16 को ऐसे अरेंज करना है कि हमारा Address हेक्साडेसिमल फॉर्म में ही रहे, तो इस वजह से हमने 16 को लिखा F0। अब क्वेश्चन आता है कि हमने 16 की जगह F0 ही क्यों लिखा। अब हम थोड़ा सा डीप हो जाते हैं। हमारा पहला Address आया था 0 cross 8F 84FFEC। जब हम इसमें 1 बाइट ऐड करते हैं तो C की जगह D आ गया। फिर हमने D में 1 बाइट ऐड की तो D की जगह E आ गया। ये हमारा सेकंड Address है। जब हम E में 1 बाइट ऐड करते हैं तो E की जगह F आ जाता है, और जब F में 1 बाइट ऐड करेंगे तो आंसर आएगा 0, because F के बाद कुछ है ही नहीं। बस लेफ्ट वाली साइड में मींस E में एक ऐड हो जाएगा एज अ कैरी, बिल्कुल वैसे ही जैसे 16 के बाद 17 आता है और 17 के बाद 18, 18 के बाद 19 और 19 के बाद आता है 2 0। हम जानते हैं 9 से बड़ा कोई नंबर नहीं होता, तो हम लेफ्ट साइड में एक कैरी लेकर फिर से अपनी सीरीज 0 से स्टार्ट करते हैं। बिल्कुल वैसे ही EF के बाद F0 आया। अगर हम इसमें भी ऐड करते तो हमारे आंसर आता फिर आगे F1, फिर F2, फिर F3 and so on. मुझे लगता है अब आपको hexadecimal number system as well as addresses के वैल्यू को ऐड करना आ गया होगा। अब हम अपना वो program समझते हैं जो हमसे कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स और टफ इंटरव्यूज में पूछा जाता है। हमने इस program में एक एरे ली है जो कि इंटीजर टाइप है A5, और इसमें वैल्यूज रखी हैं 1, 2, 3, 4 एंड 5। फिर हमने cout a किया और फिर cout ampersand a plus 1। जब हम इसे रन करते हैं तो आंसर आते हैं ये।
हमारा पहला Address आता है 0x8F84FFEC और सेकंड Address आता है 0x8F84FFF6। हम जानते हैं cout a करने से या cout ampersand a करने से वो Address प्लेस आती है जहां पर फर्स्ट वैल्यू स्टोर है। तो पता है स्टूडेंट्स क्या सोचते हैं कि cout a करने से फर्स्ट प्लेस मिलती है, मतलब फर्स्ट वैल्यू का Address, और cout ampersand a करने से फर्स्ट वैल्यू का Address, तो cout ampersand a plus 1 करने से सेकंड वैल्यू का Address मिलता होगा, और वहीं वो गलत हो जाते हैं। बस इसी कॉन्सेप्ट पर टफ क्वेश्चंस बन जाता है। जब हम cout ampersand a plus 1 करते हैं तो हमें वो Address मिलता है जो हमें आखिरी वैल्यू के बाद मिलना चाहिए था, मतलब फिफ्थ पोजीशन के बाद वाला Address. मीन्स हमें एक ऐसा Address मिलेगा जो हमारी एरे के जस्ट लास्ट बाद आना चाहिए था। अगर अब हमें ये क्वेश्चन मिलेगा तो हम स्टेप बाय स्टेप्स करेंगे। हमें सबसे पहला गिवन था पहले वाले का Address, अब हम उसमें 2 बाइट्स ऐड करेंगे तो हमें वो Address मिलेगा जहां पर सेकंड वैल्यू स्टोर है। अब हम इस Address में भी 2 बाइट्स ऐड करेंगे तो हमें वो Address मिलेगा जहां पर 3 स्टोर है। फिर हम उस Address में भी 2 बाइट्स ऐड करेंगे तो हमें वो Address मिलेगा जहां पर 4 स्टोर है। इसके बाद भी हम इस Address में 2 बाइट्स ऐड करेंगे तो हमें वो Address मिलेगा जहां पर हमारी एरे की लास्ट वैल्यू स्टोर है, मींस जहां पर 5 स्टोर है। अब हम इस Address में भी 2 बाइट्स ऐड करेंगे, तब जाकर हमें cout ampersand a plus 1 की वैल्यू मिलेगी। मींस cout ampersand a plus 1 करने से हमें वो वैल्यू मिलती है जो हमारी एरे की लास्ट वैल्यू के जस्ट बाद आनी चाहिए थी। अब एक क्वेश्चन आपके लिए। हमने एक प्रोग्राम बनाया, इसमें हमने डिफाइन किया एक एरे A5 जो फ्लोट वैल्यू स्टोर करती है, और उसमें हमने वैल्यूज रखी 1.1, 2.2, 3.3, 4.4 एंड 5.5। क्वेश्चन ये है कि जब हम cout a करते हैं तो हमें आंसर मिलता है 0x8F5AFFE2। तो आपको ये बताना है अगर हम cout a plus 1 करते हैं तो हमें आंसर क्या मिलेगा। मैं आपको बता दूं, cout a plus 1 करने से हमें वो Address प्लेस मिलेगी जहां पर 2.2 स्टोर है।